Hello everyone, this is Bharti and welcome to Dream Maths. और आज हम डिस्कस करने वाले हैं चेन रूल ऑफ differentiation. बहुत इजी है and this is the part 4 of differentiation. I hope आपने प्रीवियस पार्ट्स अच्छे से कर लिए हैं, आपको ये पार्ट बहुत अच्छा लगने वाला है। ईजी भी है और सबसे बड़ी बात इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपको क्वेश्चन एग्जाम में मिलेगा। ठीक है, चेन रूल बहुत ईजी है, ये मैंने लिखी है टर्म्स, मैं आपको अभी क्लियर करूंगी। पहले क्वेश्चन से ही समझते हैं चेन रूल होता क्या है। ठीक है, देखो ध्यान से देखना, वो पूछ रहा है find dy by dx using chain rule. Dy by dx निकालना है चेन रूल यूज करके। अगर आप देखो ना, y है ना जो, वो है v cube plus 2v square plus 5। ठीक है, y तो v में लिखा हुआ है और वो पूछ रहे हैं dy by dx। अरे y जो है मुझे v variable में दिया हुआ है, मुझे वो dy by dx पूछ रहे हैं, तो मैं कैसे निकाल सकती हूँ, है ना। फिर v जो है वो u में दिया हुआ है, जो u है वो x में दिया हुआ है, मतलब dy by dx तो वो पूछ रहे हैं, लेकिन y v में दिया हुआ है, v u में दिया हुआ है और u x में दिया हुआ है, मतलब जो y है वो डायरेक्टली x में नहीं दिया हुआ। क्लियर है ये चीज़? जब ऐसे आपको क्वेश्चंस दे रखे हो, ऐसे दे रखे हो कि वेरिएबल डायरेक्टली लिंक्ड नहीं है, y में तो x है ही नहीं, तो मैं dy by dx कैसे निकालूं? तो dy by dx निकालने के लिए मुझे चेन रूल का यूज़ करना पड़ेगा। ठीक है, अब ध्यान से देखना, y किस में है, v में, v किस में है, u में, और u किस में है, x में। ध्यान से देखना, अगर y v में है तो मैं डेरिवेटिव y का v में ही निकाल सकती हूँ, x में नहीं डायरेक्टली। ठीक है, v किस में है, u में, मतलब मैं v का डेरिवेटिव u में ही निकाल सकती हूँ और किसी वेरिएबल में नहीं। फिर u किस में है, x में, मतलब मैं u का डेरिवेटिव x में ही निकाल सकती हूँ और किसी में नहीं। मोस्ट इंपॉर्टेंट, और ध्यान से समझो, ये चीज़ बहुत ईजी है। Y v की टर्म्स में ही था, देखो v cube plus 2v square plus 5, उसमें x तो कहीं नहीं था, तो जो जिसमें है उसी में आप निकालो। dy by dv, dv by du, du by dx, इन सब को मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, ये आपको dy by dx दे देगा। कैसे? देखो ये y से y और u से u, ये कैंसिल होते नहीं, चेक करने का तरीका है। अगर y से ये v से v cancel करें, u से u cancel करें, तो देखो dy by dx ही बचता है, मतलब ये dy by dx ही बनाएगा। ये एज सच कैंसिल नहीं होते, जस्ट चेक करने के लिए कि हाँ ये अगर तीनों को मल्टीप्लाई किया जाए तो एट लास्ट आपके पास आंसर dy by dx ही आएगा। क्लियर है चीज़? बहुत ईजी सी चीज़, अगर आप ध्यान से इसको समझो। ठीक है, तो dy by dx कैसे निकलेगा, जो जिसमें है उसका डेरिवेटिव निकाल देंगे। Dy by dx is equals to dy by dv, dv by du into du by dx। I hope आपको क्लियर हो रहा है।
ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट बहुत इजी सा काम है, बहुत इजी सा, dy by dv है। देखो dy by dv अगर मैं निकालूंगी क्या होगा, ये ध्यान से देखो, dy by dv, y क्या है मेरे पास, v cube plus 2v square plus 5। तो dy by dv क्या होगा, जैसे हम x का करते थे, पावर आगे और एक पावर कम, ये 3 पावर आगे आ चुकी है और एक पावर मैं कम कर रही हूँ, that is 3 into v square. ठीक है, plus 2 as it is, 2 power आगे और एक power come, that is 2 into 2 v की पावर 1, प्लस 5 का डेरिवेटिव 0, जैसे उसके पास v है ही नहीं तो उसका डेरिवेटिव 0, जिसके रिस्पेक्टिव में v के रिस्पेक्टिव में डेरिवेटिव हो रहा है और इसके पास v नहीं है तो इसका डेरिवेटिव 0 ही होगा। क्लियर है ये चीज़, बहुत ईजी सी चीज़ है। तो dy by dv आ गया 3v square plus 4v, 0 लिखने की जरूरत नहीं है, तो this is your dy by dv 3v square plus 4v। Clear है ये चीज़। अब आगे क्या निकालना है, dv by du, v क्या है 3u plus 1, तो मैं अगर dv by du निकालूंगी 3 एज it is, जैसे u का डेरिवेटिव u में कर रहे हैं, du by du बनेगा ना, देखो du by du plus 1 का डेरिवेटिव तो 0, क्योंकि u के रिस्पेक्टिव में डेरिवेटिव हो रहा है और इसके पास u है ही नहीं तो इसका derivative 0, that will be 3 du से du का अगर हम डेरिवेटिव लें वो 1 आता है, that is 3 आने वाला है। क्लियर है चीज़। du by du कैसे हुआ, देखो u की पावर 1 है ना, 1 पावर आगे एक पावर कम करनी थी, 1 इंटू u की power 0, that will be 1 into 1, answer क्या आया 1, इसलिए du by du 1 बना है और आंसर क्या आया 3। क्लियर है चीज़। तो derivative dv by du क्या आया 3 आ गया। अब बचा du by dx, u क्या है 9x plus 1, u क्या है 9x plus 1, तो du by dx हमेशा ये देखो किसके रिस्पेक्टिव डेरिवेटिव हो रहा है उसी की पावर्स पे हम अपने पावर वाले रूल लगाते हैं। x के रिस्पेक्टिव हो रहा है 9 एज it is, x का डेरिवेटिव 1 प्लस 0, x का डेरिवेटिव हमेशा 1 होता है, जिसकी पावर 1 उसका डेरिवेटिव 1, तो x है ना यहाँ पे, x का पावर 1 तो डेरिवेटिव 1, या फिर ऐसे कहो 9x का डेरिवेटिव 9, ऐसे देखना है ऐसे देख लो, नहीं तो ये देख लो 9 बाहर, x की पावर 1 का डेरिवेटिव खुद 1 आएगा। क्लियर है ये चीज, प्लस 0, ठीक है, तो that is 9 आ गया du by dx। बहुत ईजिली अगर आपने प्रीवियस पार्ट्स अच्छे से देखे हैं तो आप बहुत ईजिली देख सकते हो बच्चे कि अगर डेरिवेटिव 9x का करा जाए तो वो 9 ही होता है। कैसे, देखो 9 बाहर, x की पावर 1 है ना, तो यहाँ पे 1 आगे लिख देंगे, एक पावर कम, 9 इंटू एक्स की पावर 0 that is 9 into 1, वो 9 ही बनेगा। मीन्स इसीलिए 9x का डेरिवेटिव 9 बना और 1 का 0। लास्ट 3 क्लासेस से मैं आपको रिपीट करी बच्चे कि 2x तो उसका डेरिवेटिव 2, 3x तो उसका डेरिवेटिव 3, 4x तो उसका डेरिवेटिव 4। हाँ 4x square है फिर करना पड़ेगा, लेकिन जिसके साथ x है उसका डेरिवेटिव वो नंबर बन जाता है, जैसे 7x का डेरिवेटिव 7।
Clear है ये चीज़? तो यहाँ पे क्या बन गया 9। तो अब सारे derivatives निकल चुके हैं। तो मैंने कहा था ना कि dy by dx क्या है, dy by dv, dv by du, du by dx, जो जिसकी टर्म्स में है सबकी रिस्पेक्ट करते हुए उनका उसी में डेरिवेटिव निकालो। और जब आप उन्हें मल्टीप्लाई करोगे ना, देखो ऐसे चेक भी कर सकते हो, वो एंड में आपका dy by dx बन रहा है। देखो मान लो dv से dv cancel, du से du cancel, ये कैंसिल नहीं होते हैं, ये जस्ट चेक करने के लिए, ठीक है। सो dy by dv क्या था हमारे पास, हमारे पास था 3v square plus 4v। जैसे मुझे देखने से ही फंक्शन का डेरिवेटिव पता लग रहा है, अगर आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी आपको भी देखने से पता लगेगा। dv by du था आपका 3, ठीक है, और du by dx था आपका 9, वो मैंने एज it is note कर दिया। अब इनको मल्टीप्लाई करेंगे, 9 3 the 27, 3v square plus 4v, ठीक है। क्या क्वेश्चन खत्म हो गया यहाँ पे? नहीं, बिल्कुल भी नहीं क्वेश्चन खत्म हुआ। Answer dy by dx का निकालना है, तो यहाँ पे v क्या कर रहा है, v तो होना ही नहीं चाहिए, तो हम इस v को अब हटा के x की टर्म्स में लाएंगे। करें क्वेश्चन। चलिए हमारे पास बना था 27 3v square plus 4v। V की वैल्यू क्या है देखो 3u plus 1। अगर dy by dx निकाल रहे हो तो आंसर भी x में होना चाहिए, v में नहीं होना चाहिए, तो हम इसे x तक लेके जाएंगे। V क्या है 3u plus 1 डाल देते हैं, 27 3 3u plus 1 का होल स्क्वायर प्लस 4, और यहाँ पे 3u plus 1 आ जाएगा। V के प्लेस पे सिर्फ 3u plus 1 डाला है क्योंकि मुझे आंसर्स x में चाहिए, ठीक है। That will be 27 3, ये स्क्वायर खोल दो, 9u square plus 1 plus क्या आएगा 6u। किस फॉर्मूला से खोला, a plus B का होल स्क्वायर होता है a square plus b square plus 2ab, यही फॉर्मूला लगा के मैंने 3u plus 1 का होल स्क्वायर खोला, ठीक है, प्लस 4 इंटू 3u plus 1। आगे देखो 27, ये क्या बनेगा 9 3 the 27u square plus 3 plus 6 3 the 18u plus 4 3 the 12u plus 4। Just simple multiply किया है। अब v की वैल्यू डालने से भी मेरा जो क्वेश्चन है वो u की टर्म्स में आया है, लेकिन मुझे dy by dx x की टर्म्स में चाहिए, तो मैं u को क्या पुट कर दूंगी 9x plus 1 की मुझे जो मेरा dy by dx है वो x की टर्म्स में मिले, ना कि v और u की टर्म्स, ठीक है। तो इसको नोट कर लेते हैं, ये मेरे पास बन चुका है। हाँ जी मैंने नोट कर लिया। आप करें question 27 as it is. अब 27 u square, u की वैल्यू पुट करते हैं, थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई कर लें। 3 plus 4 that will be 7 and 18 plus 12 that will be 30। यहाँ पे हमारे पास आ गया 30 u। Clear है ये चीज़? बहुत इजी सी चीज़ है, बस आपको सिंप्लीफाई करते जाना है। अब 27 u की वैल्यू डालते हैं, u की वैल्यू क्या आती है मेरे पास 9x plus 1, तो u के प्लेस पे मैं डाल रही हूँ 9x plus 1, यहाँ पे whole square plus 7 plus 30 9x plus 1। Just आपको सॉल्व करते जाना है वैल्यू पुट करके, जब तक dy by dx x की टर्म्स में ना आ जाए, v और u नहीं होना चाहिए, उसमें x होना चाहिए, ठीक है। तो 7 27, 9x square क्या आएगा 81x square plus 1 plus 2 into 9x into 1। कौन से फॉर्मूला से? इसी फॉर्मूला से a plus B का whole square is a square plus b square plus 2ab, उसी फॉर्मूला से खोला मैंने ये। Plus 7 plus 30 into 9 that will be 270x plus 30, ये आपका आंसर आएगा। अभी इसको और थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं। 27 27 into 81x square plus 27 plus 27 into 2 into 9x, 27 मैंने इससे भी मल्टीप्लाई किया, इससे भी और इससे भी, that will be plus 7 plus 270x plus 30। हाँ जी, इस सबको आप सॉल्व करने वाले हो। 27 इंटू 81 जैसे आप मल्टीप्लाई करना चाहो, आपको कैलकुलेटर्स अलाउड है, बहुत ईजिली कर सकते हो। Plus 27 plus 27 into this, ये सारा सॉल्व करने के बाद मैंने डायरेक्ट लिख दिया है, ये आपका आंसर बनेगा और ये आंसर बनेगा this is dy by dx। ये सारा का सारा x की टर्म्स में है, कहीं भी इसमें v और u नहीं है। So this is your final answer. Calculation से डरना नहीं है, कैलकुलेशंस के साथ अपना कंफर्टेबल हो जाओ कि आप जितनी प्रैक्टिस करोगे कैलकुलेशंस आपसे अच्छे से होंगी, ठीक है। और कुछ भी नहीं है इसमें, सिर्फ कैलकुलेशंस का काम है। तो सबसे पहले अगर dy by dx चाहिए, y मेरा v में था तो मैंने y का v में निकाल लिया, v मेरा u में था तो मैंने v का u में निकाल लिया, u मेरा x में था तो मैंने u का डेरिवेटिव x में निकाल लिया। अगर आप इसको कट करके भी देखो, dv से dv, du से du, तो एंड में dy by dx ही बनता है। ये कट नहीं होते, मैं बार बार बोल रही हूँ, ये जस्ट चेक करने का तरीका है। आप इनके derivatives निकाल के यहाँ मल्टीप्लाई कर दो, आंसर v या u में आ जाएगा, ठीक है। जहाँ जहाँ v है वहाँ 3u plus 1 डाल दो, सारा सिंप्लीफाई कर दो। फिर जहाँ जहाँ u है वहाँ 9x plus 1 डाल दो और आप सिंप्लीफाई कर दो, आपको dy by dx x के टर्म्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो chain rule बहुत ईजी है, आपको क्या करना है, जस्ट आपको उस वेरिएबल तक पहुंचना है जहां तक वो आपसे मांग रहा है। जैसे dy by dx तक पूछ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। कैसे, y का फ्रेंड है v, ठीक है, v का फ्रेंड है u, u का फ्रेंड है x, तो y भी x का फ्रेंड बन जाएगा इन दोनों की हेल्प से। क्लियर है ये चीज़? बहुत ईजी सा कंसेप्ट है। चले आगे, चलिए नेक्स्ट देखो, बहुत easy, differentiate this with respect to x। मैं ये आपको पूरा एग्जैक्ट chain rule से बता रही हूँ, मतलब u और v की हेल्प से। नेक्स्ट क्लास में हमें इतना बड़ा मेथड u v का ना करना पड़े, हम डायरेक्ट कैसे chain rule को यूज़ कर सकते हैं वो क्वेश्चन मैं आपको नेक्स्ट क्लास में करवाऊंगी, बट आज मैं u और v की हेल्प से आपको क्वेश्चन करवा रही हूँ, ठीक है। सबसे पहली चीज़ जो अंदर लिखा है देखो, पहले लेट जिसका डेरिवेटिव y ले लो, let y is equals to 3 plus 4x upon 2 माइनस एक्स का होल स्क्वायर, y ले लो इस पूरे को जिस फंक्शन का आपने डेरिवेटिव लेना है, ठीक है। अब जो स्क्वायर में है या जैसे जो भी पावर है उसके अंदर जो फंक्शन है ना उसको एक क्वांटिटी मान लो, let u is equals to 3 plus 4x upon 2 minus x, ठीक है। जिसकी पावर है ना, इसकी पावर है इस फंक्शन की, इसको u मान लो। क्या हर फंक्शन जिसकी पावर होगी आपको uv से करना होगा? बिल्कुल नहीं, वो मैं बहुत ईजिली आपको करना सिखाऊंगी, जस्ट सेकंड्स में क्वेश्चन होंगे। बट ये भी मेरे को करवाना है क्योंकि अगर आपके क्वेश्चन में लिखा आ गया बाय chain rule, मतलब प्रॉपर chain rule से करो, फिर आपको यूवी और यूवी की हेल्प से ही करना पड़ेगा, इसलिए मैं यूवी वाले क्वेश्चन भी करवा रही हूँ। बट डायरेक्टली कैसे chain rule के क्वेश्चन सोल्व कर सकते हैं without the help of u और वी, वो मैं आपको नेक्स्ट क्लास में एक्सप्लेन करूंगी, ठीक है। तो मैंने u ले लिया अंदर वाले फंक्शन को, तो मेरे पास क्या बन गया देखो, y is equals to u square, क्योंकि जो अंदर वाला फंक्शन था मैंने उसे u ले लिया, ठीक है। अब मेरा फंक्शन देखो क्या होगा, अगर मुझे dy by dx तक पहुंचना है, ध्यान से देखो y तो किसकी टर्म्स में होगा, u में, तो dy by du होगा और du by dx होगा। देखो तभी मेरे पास dy by dx बन रहा है। क्लियर है चीज़? मतलब u v की हेल्प से मैं खुद की नेमिंग दे के खुद chain rule लगा रही हूँ कि हाँ ऐसे करना है। हाँ हर क्वेश्चन यूवी रूल से नहीं करना पड़ता, डायरेक्ट क्वेश्चंस मैं आपको करवाऊंगी, ठीक है। तो ये अंदर वाले फंक्शन को u ले लिया, स्क्वायर एज it is बाहर पड़ा है, तो अगर मुझे dy by dx तक पहुंचना है तो dy by du, du by dx। आप सोच रहे होंगे मैं u क्यों ले रही हूँ, मुझे अभी तक डिफ्रेंशिएट करना नहीं आता कि अगर जब होल पावर हो आप इसका differentiation नहीं कर सकते। मैंने अभी तक आपको सिखाया कि एक्स स्क्वायर का क्या करो 2 आगे एक पावर कम, एक्स की पावर 7 का क्या करो 7 आगे एक पावर कम। मैंने आपको ये भी बताया है कि अगर हमारे पास 3x square हो तो 3 एज it is एक पावर आगे और कम, तो यहाँ पे आता है 6x, ये सब डेरिवेटिव आता है। लेकिन आपको होल पावर का डेरिवेटिव अभी नहीं आता, वो मैं आज यूवी रूल से बता रही हूँ, chain rule से, और नेक्स्ट क्लास में एक डायरेक्ट बताऊंगी कैसे करते हैं, ठीक है, डायरेक्ट मेथड से समझाऊंगी। लेकिन आज कैसे करेंगे, जो अंदर वाला फंक्शन है होल पावर के उसको u ले लो और स्क्वायर बाहर एज सच रहे। तो अगर मुझे y से x तक पहुंचना है तो dy by du into du by dx करना पड़ेगा, u मेरा ये रहा, ठीक है। तो y क्या है u square और u क्या है 3 + 4x upon 2 minus x। I hope आपको क्लियर है, ठीक है। आप देखो dy by dx के लिए क्या चाहिए, dy by du कर देते हैं, dy by du is equals to 2u, power आगे एक पावर कम, ये y का u में करना था तो जो पावर थी उसको मैंने आगे लिख दिया और एक पावर कम कर दी, 2 पावर थी तो उसकी पावर क्या लिख दी, 1 लिख दी, that is 2u बन गया। और क्या चाहिए मुझे, du by dx कर देते हैं, du by dx ध्यान से करना, इसमें आपको कौन सा रूल लगेगा, क्वेश्चन रूल, जो मैंने लास्ट क्लास में सिखाया, क्योंकि ये दोनों फंक्शन डिवाइड हो रहे हैं। तो ये क्या बनेगा देखो ध्यान से, 2 माइनस एक्स का होल स्क्वायर, नीचे वाले फंक्शन का स्क्वायर, ये स्क्वायर करवा के थक गया है, इसको एज it is, और डेरिवेटिव ऊपर वाले फंक्शन का कोई दिक्कत नहीं है, ऊपर वाले फंक्शन का हम डेरिवेटिव ले लेंगे।
माइनस जिसने अपना डेरिवेटिव करवा लिया वो वेट करेगा और फिर हम डेरिवेटिव लेंगे 2 माइनस एक्स का। ठीक है, बहुत आराम से ध्यान से करना है। चलिए फिर आगे चलते हैं। हाँ जी, तो मेरे पास है 3 + 4x upon 2 minus x, मैंने इस पे लगा लिया, ये मेरे पास u था, मैं du by dx solve कर रही हूँ, मैंने इस पे लगा लिया कौन सा रूल, क्वेश्चन रूल, उससे मेरे पास बना था 2 माइनस एक्स का होल स्क्वायर this, और जो वही सेम लिख रही हूँ जो मैंने लास्ट उसमें लिखा था पेज पे, that is this minus यहाँ पे मेरे पास आएगा 3 + 4x d by dx of 2 minus x, वही नोट किया। ठीक है, अब देखो 2 minus x as it is, d by dx of 3 + 4x, 3 का डेरिवेटिव 0, 4x का derivative 4, minus 3 + 4x as it is, 2 minus x का डेरिवेटिव है, 2 का डेरिवेटिव देखो 2 माइनस एक्स है ना यहाँ पे, 2 का डेरिवेटिव 0 माइनस एक्स का डेरिवेटिव 1 और नीचे 2 माइनस एक्स का होल स्क्वायर। ठीक है, so du by dx is equals to 2 minus x, 4 आगे लिख दिया और ये माइनस 1 है, 0 माइनस 1 is minus 1, बाहर एक माइनस ऑलरेडी पड़ा है, माइनस माइनस प्लस, तो ये plus 1 into 3 plus 4x upon 2 minus x का होल स्क्वायर। क्लियर है ये चीज़? चलें आगे, चलिए फिर नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या है, 4 into 2 minus x plus 1 into 3 plus 4x upon 2 minus x का होल स्क्वायर, ये हमारा du by dx बन चुका है। ठीक है, और इसको करते हैं 4 2 the 8 minus 4x plus 3 plus 4x upon 2 minus x का होल स्क्वायर, जस्ट मैंने ब्रैकेट्स खोली है, minus 4x plus 4x cancel, 8 plus 3 that is 11, now 11 upon 2 minus x का होल स्क्वायर, ये मेरा du by dx है। ठीक है, तो मेरे को तो dy by dx तक जाना है, मतलब dy by du into du by dx, क्योंकि उन्होंने कहा था डिफ्रेंशिएट करो विद रिस्पेक्ट टू x, मैंने इस पूरे को ही y ले लिया था, मतलब मुझे dy by dx तक जाना है। ठीक है, dy by du 2u था और ये मैंने यहाँ पे निकाला है, इसको भी अच्छे से एक्सप्लेन करती हूँ। ठीक है, so dy by dx is equals to dy by du into du by dx। dy by du क्या था, देखो ध्यान से देखो, 2u था, कर देते हैं 2u, और du by dx 11 upon 2 minus x का होल स्क्वायर। जब मुझे टर्म्स याद होती हैं it means मेरी अंडरस्टैंडिंग लेवल जो प्रैक्टिस से बढ़ चुका है, आप लोगों का भी बढ़ेगा अगर आप प्रैक्टिस करोगे। ठीक है, उसके बाद क्या है, 22u upon 2 minus x का होल स्क्वायर। खत्म क्वेश्चन है ना, खत्म हो गया ना क्वेश्चन? नहीं, dy by dx था और मुझे यहाँ पे u दिख रहा है, मुझे x तक जाना है। कैसे जाऊंगी देखो, dy by dx आया है मेरे पास 22u upon 2 minus क्या था, x का होल स्क्वायर। अरे u क्या कर रहा है यहाँ पे, मुझे तो dy by dx तक जाना है, तो इस u का क्या करूँगी मैं, मुझे तो x तक जाना है। U क्या लिया था मैंने बताओ, u लिया था मैंने ये 3 + 4x upon 2 minus x, just वहाँ पुट करना है और क्वेश्चन खत्म। That is 22 upon 2 minus x का होल स्क्वायर, और यहाँ पर आ जाएगा 3 + 4x upon 2 minus x आ जाएगा। ठीक है, जस्ट आपका ये आंसर है। कैसे लिखेंगे इसको फाइनलाइज करके, 22 into 3 + 4x upon 2 minus x की पावर 3, क्योंकि 2 यहाँ पर है पावर और 1 पावर यहाँ पे है, होल पावर आ जाएगी 3। This is your final answer. Question बहुत ईजी है। अगर आपको स्पेशली मेंशन्ड है कि बाय chain rule करो, फिर आपको ये you let करके क्वेश्चन करना पड़ेगा, अदरवाइज कोई फर्क नहीं पड़ता, आप बिना यू लिए भी क्वेश्चंस कर सकते हो। वो मैं आपको बहुत ईजिली नेक्स्ट क्लास में बहुत अच्छे से क्लियर करने वाली हूँ। ठीक है, I hope you like this video. Do like, share, comment and subscribe to my channel which is Dream Maths. Thank you so much for watching.